वजरासन, आप जो आसन हम करने वाले हैं, वो आप कभी भी, किसी भी वक, किसी भी अवस्था में कर सकते हैं, खाने के तुरंद बाद भी इसे कर सकते हैं, सामान्य तहा इसे खाने के बाद ही करते हैं, सिर्फ आप अपनी क्षमता अनुसाल ही करें वजरासन अगर आपके गुटनों में या पैर के पंजों में कोई परेशानी है तो इस आसन को ना करें या कम समय के लिए करें दोनों पैरों को मोड़ कर एडियों पर बैठिये लेकिन पैर का पंजा पीछे सुला हुआ होना चाहिए दोनों हाथ जंगाओं पर आखें बन जब तक हो सके इसी स्थिपी में बैठिये इस आसन को भोजन के बाद तीन चार मिनट तक जरूर करना चाहिए इस आसन को किसी भी उम्र का व्यक्ति कर सकता है लाग ये आसन पाचन क्रिया में सहयक होता है और पेट में उपस्थित बाधाओं को भी दूर करता है जिससे खाना जल्दी बचता है और उर्जा मिलती है